फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं एक इंस्टेंट peda मिठाई की रेसिपी और वो भी बिना मावा, बिना चाशनी, बिना गैस चलाए। तो I hope आपको आज की ये रेसिपी अच्छी लगेगी। तो इस मिठाई को बनाने के लिए हमने सबसे पहले एक कटोरी लेना है डेसिकेटेड कोकोनट यानी नारियल का बुरादा, बहुत ही ईजिली आपको मार्केट में मिल जाएगा। आधी कटोरी हम इसमें डालेंगे मिल्क पाउडर। आप चाहें तो इसमें एक कटोरी नारियल का बुरादा और एक कटोरी है जो मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं। मिल्क पाउडर आप इसमें किसी भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं। हाँ, इसके बाद हम इसमें डालेंगे पिसी हुई चीनी। तो मिल्क पाउडर भी मीठा है तो चीनी मैं इसमें चार से पाँच चम्मच डाल रही हूँ। आप थोड़ा सा कम या ज़्यादा इसमें मीठा कर सकते हैं। तो चार से पाँच चम्मच हमने इसमें पिसी हुई चीनी मिला देनी है और थोड़ा सा मैं इसमें डाल रही हूँ हरी इलायची का पाउडर। इन सबको हम हाथों से ऐसे अच्छी तरह से मिला देंगे। आ, इसके बाद हम इसमें डालेंगे दो से तीन चम्मच दूध की मलाई। जो दूध फ्रिज में रखते हैं उसके ऊपर मलाई आ जाती है दूध उबालने के बाद वो आ, ये मिला जो मलाई है इसको बिल्कुल एक मावा वाला टेक्सचर दे देगी। तो इसको भी हम हाथों से ये देखिए इस तरह से मिला देंगे। अच्छी तरह से आपने इसको मिला देना। आ, इसके बाद हम इसमें जो बाइंडिंग के लिए यूज़ करेंगे ठंडा दूध। आ, दूध है जो रूम टेम्परेचर पे रखा हुआ होना चाहिए या आप फ्रिज का ठंडा दूध है जो यूज़ कर सकते हैं। गर्म दूध हमने इसके लिए नहीं लेना और दूध हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, जैसे दो से तीन चम्मच पहले डाल दिए, फिर हम ऐसे हाथों से अच्छी तरह से मसलेंगे और इसको हमने मसल के बिल्कुल सॉफ्ट एक डो की तरह बना लेना है। एकदम से आपने इसमें ज़्यादा दूध जो नहीं डालना। अभी हमने देखिए इसमें सिर्फ तीन से चार चम्मच दूध ही है जो यूज़ किया है। तो ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट डो हमारा बनकर तैयार हो गया। अगर आपको लगे ना डो ज़्यादा सॉफ्ट पतला सा लग रहा है तो आप इसमें एक से दो चम्मच नारियल का बुरादा और ऐड कर सकते हैं। इसके बाद हम इसको दो बराबर हिस्सों में इस तरह से बांट लेंगे। दो हिस्सों में आपने इसको डिवाइड कर देना है। एक हिस्सा उसमें हम डाल रहे हैं थोड़ा सा हरा food colour, green food colour हमने यूज़ किया है। आप जो भी फूड कलर चाहें इसमें डाल सकते हैं या इस मिठाई को वाइट ही बनाना चाहते हो तो वाइट भी बना सकते हैं। तो ये देखिए हमने ग्रीन जो फूड कलर डाला था उसको अच्छी तरह से इस तरह से मिक्स कर लेना है। हाँ, इसके बाद हम इसके बिल्कुल छोटे छोटे से रोल बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो सारे रोल हमने जो इसके हैं वो बनाकर इसी तरह से तैयार कर लेनी है। ये सारे हमने रोल बना लिए हैं। हाँ, इसके बाद जो दूसरा हिस्सा हमने रखा हुआ था ना सफ़ेद, उसमें हम थोड़ा सा डालेंगे ऑरेंज फूड कलर और इसको भी ऐसे हाथों से अच्छी तरह से मिला देंगे। अगर आपको कोई और कलर की आप ये मिठाई बनाना चाहते हैं तो आप वो कलर भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। इसी तरह से अब हमने ऑरेंज फूड कलर का ये देखिए एक रोल बना लेना है और एक हमने जो ग्रीन बना कर रखा था इस तरह से आपने रख कर दोनों को ऐसे मिला देना। उसके बाद हाथों में इस तरह से इसको घुमाना है। तो ये देखिए बहुत ही ईजिली ये डिज़ाइन है जो पेड़े का बनकर तैयार हो जाता है। एक मैं आपको और बनाकर दिखा देती हूँ। एक पोर्शन हम ऑरेंज और एक ग्रीन वाला लेंगे और ये देखिए उसको इस तरह से हाथों में घुमा देंगे।
इसी तरह से हमने बाकी सारे पेड़े हैं वो भी बनाकर तैयार कर लिए हैं। बहुत ही ईजिली ये मिठाई बन जाती है और इसकी गार्निशिंग मैंने की है थोड़ी सी सिल्वर वर्क से। आप जैसे भी चाहें इसकी गार्निशिंग कर सकते हैं, इसको नारियल के बुरादे में कोट कर सकते हैं। तो आई होप आपको आज की ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जल्दी हम लोग मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।